जै शनी देर प्रियभग कड़ों मैं स्वामी राजशी शनी पीठ मंदित इस्ट पटे लगर नई दिल्ली से आज आपके समक्ष प्रस्तोत हूँ और आस्ट्रोलोजी में रुच्ची रगता हूँ दस वर्ष की आयू से ही मैं अपने पूजने पिताश्री गुरु रजीष रिशी ची के निर्देशन में ऐस्ट्रोलोजी नियूमरोलोजी एवं धर्म गंतों का अधयान कर रहा हूँ जैसा कि आप सभी जानते हैं कि एस्ट्रोलोजी एक साइन्स है जिसके सिध्धान्तों को हमारे रिशी मुन्यों ने वर्षों की तपस्या से और रिसर्च करकर हमारे धर्म शास्तों में पंकित किया हूँ मैं आज इनी वग्यानिक सिध्धानतों के अधार पर और आज के ग्रे नक्षत्रों की सित्यों के अधार पर आपको आपका राशीफल बताने जा रहा हूँ तो क्या कहते हैं आपके सतारे, कैसा रहेगा आज आपका दिन, क्या करें, क्या ना करें, किन चीजों से सावधान रहना है ये सब जानने के लिए आखिर तक देखते रहे हैं, आज का राशिकत आज 30 माए 2019 दिन शनिवार, चैतर मास का कृष्ण बख्षल रहा है और आज 10 मेतिती मद्र रात्री से प्रारम हो जाएगी आज अभी जीत मूरत दुपेर 12 बच के 1 मिनट से लेकर 12 बच के 50 मिनट तक रहेगा इस दौरान किसी भी शुपकारे की शुवात करने से आप को उसमें सफलता प्राप्त होगी आज राहुकाल सुवए 9 बच के 22 मिनट से लेकर 10 बच के 14 मिनट तक रहेगा इस दौरान आप किसी भी शुपकारे को करने से बचें यदि आप भी अपने जीवन में किसी भी समस्या का सामना कर रहे हैं चाहें वैं आपके पढ़ाई में सफलता, नौकरी ना मिल पाना या बार-बार आपका प्रमोशन रुख जाना या बार-बार सरकाई कर्मचारियों का टांस्वर्फ हो जाता है या आपके विवान में देरी आ रही है तो दुरंती स्क्रीन पर दियोए नंबर उपर हमें संपर करें और मुझसे यानि कि स्वामी राजशी से अपनी कुणली दिखवा कर ऐसे उपाई प्राप करें जिनसे निश्चत तोर पर आपको अपनी समस्याओं में फायदा मैसूस होगा प्रिये भक्त करो मैं आज आप सबी को एक ऐसा चमतकारी उपाई बताने जा रहा हूँ जिसे करने से यदि आपके मन में ऐसी इच्छा है कि आपका भी अपना एक स्वायम का घर हो अपना एक ओफिस हो तो आपकी ये मुराज इस उपाई को करने से जल्द पूरी हो सकती है ये उपाई बड़ी सरल्का से कोई भी राशी का जातक कर सकता है और आज इस उपाई को शद्धा पूर्व करने से निश्चित तोर पर आप अपना ओफिस या घर बनाने की दिशा में कदम बढ़ाएंगे जन्दी आज आप इस उपाई को जानने चाते हैं तो लास्ट तर मेरा ये वीडियो देखते रहें आईए आप जानते हैं कि मेश यानि की एरीज राशी वाले जातकों का आज का दिन कैसा रहने वाला है आज आप व्यर्थ की ही मानसिक चिंताओं में दिन बर घिरे रहेंगे और एक के बाद एक कोई न कोई डिस्टाक्शन आने से आप आपने काम में फोकस नहीं कर पाएंगे और आपकी परफॉर्मेंस आज डाउन रहीगी आज आपको क्रोध भी अधिक आएगा इसलिए आज आपको संयम रखने की जरूरत है आज अप मिमान सिक्षान्ती के लिए आप मेडिटेशन का सहारा ले इससे आपकी एक आगरता भी बड़ेगी और आपको क्रोध भी कम आएगा आज आपके ग्रेहस्ते जीवन में भी आपको कठिनायों का सामना करना पड़ सकता है और आपसी मनमुटाफ के कारण आपके दामपत्ते जीवन में अशांती का मोहल रहेगा आज यदि आप बिना जोड़ वाला सोने का छला यदि आप राइट हैंड़ हैं तो राइट हैंड में अने था लेफ्ट हैंड में धारण करें ये आपके लिए अत्यंत शुब होगा आज का आपका राशी फल देखते हुए मैं आपको दो स्टार देता हूँ जिन भी व्यक्तियों ने हमारे इस चानल को सब्सक्राइब नहीं किया हैं वेज सब्सक्राइब का बटन दबाकर हमारे इस चानल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाकर हमारे हर नई वीडियो की जानकारी सबसे पहले पाएंगे तो चलिए आप जानते हैं कि व्रिशब यानि कि टॉरस राशी वाले जातकों का आज का दिन कैसा भी तरगा आज आप इंडिपेंडेंटली फैसे लेने में समर्थ होंगे और भली भाती सिच्वेशन को सबजने के पश्चाथी डिसीजन्स लेंगे आज यदि आप किसी से अपना उधार दिया हुआ धन या ब्याज लेने जाएंगे तो वो लोग आपको कोई न कोई भाना बना कर आज आपको पैसे नहीं देंगे बिजनस्मेन को अपने व्यवसाय में अचानब उठा फटक देखने को मिल सकती है कारेस नल की कोई मशीन खराब होने से भी आज आपके काम धंदों पर बुरा असर पढ़ सकता है जिससे आज आपकी मेनत भी फ्यर्थ हो सकती है आज आपको गुस्ता भी थोड़ा अधिक आ सकता है इसलिए अपने मन को शांत रखने के लिए आज आप मेडिटेशन अवश्य करें आज अपने दामपत्य जीवन में भी आपको कठे नायों का सामना करना पड़ेगा और बेवजा की चिक-चिक से आप दोनों के बीच मन मुटाफ हो सकता है यदि आपको ऐसा लगता है कि आए दिन आपके ग्रियास्त जीवन में मन मुटाफ की स्थिती बनी रहती है और बेवजों के जगडों के कारण आपका रिष्टा तूटने के कगार पर पहुँच चुका है तो तुरन्ती स्क्रीन पर दियो नमबरों पर हमें संपर करें और गुरू रणी शिशी जी या गुरुमा रुपमणी द्वारा अपनी और अपनी पार्टनर की कुण्डली दिखवा कर ऐसे उपाय प्राप्त करें जिनसे आपके प्रेम संबंदों में मजबूती आई हूँ आज का आपका राशी फल देखते हुए मैं आपको दो स्टार देता हूँ अब मैं आपको बतानी जारा हूँ मिथ्थुन यानि की जैमिनाई राशी वाले जातकों का आज का दिन कैसा बीतेगा नौकरी पेश अव्यक्तियों को आज वर्ट प्लेस पर एकदम अनुकूल हालात मिलेंगे और सेकरिमियों के साथ से आज आज आपके माइंड में बहुती क्रियेटिव आइडियाज आएंगे जिनको आपको अपनी टीम और अपने बोस के साथ शेयर करना चाहिए इससे आपको करियर व्रोथ के नए अफसर प्राक्थ होंगे जो भी लोग नौकरी ढूणने की कोशिश कर रहे हैं आज उनको कोई शुप समचार प्राक्थ हो सकता है और उनको इंटर्व्यू के लिए कॉल भी आ सकता है यदि कोई भी व्यक्ति अपने जॉब, प्रमोशन, ट्रांसफर इत्यादी से संबंदित किसी वी समस्या से पीड़ित है तो तुरंथ ही स्क्रीन पर दिये हुए नंबरों पर हमें संपर्ख करे और गुरु रजणी शिशी जी या गुरु माक रुक्वनी द्वारा अपनी कुणली दिखवा कर ऐसे उपाय प्राप्त करें जिससे आपके करियर को चार चांज लग जाएंगे आज आप अपने पढ़ियों से थोड़ संबल कर रहें वे आज आपको नुकसान पहुचानी की कोशिश कर सकते हैं आज का आपका राशी फल देखते हुए मैं आपको तीन स्टार देता हूँ अब मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि कर्क यानि की कैंसर राशी वाले जातकों का आज कज़े कैसा भी देगा आज अचानक आपके सर में दर्ट उठ सकता हैं जिससे आप अपने कारियों में ध्यान नहीं लगा पाएंगे आज आपको सात्विक भोजन ही घ्रेंट करना चाहिए क्योंकि आज आज आप मसालेधार भोजन खाने से पेट की किसी समस्या से परिशान हो सकते हैं आज आप अपने परिवार के सभी सर्दस्तों के भाग्यों देका कारग बनेंगे और आपके परिवार के सदस्ते आज आपके साहिता लेकर जिस भी कारे को करेंगे उसमें उन्हें सफ़ता प्राप्त होगी है इसलिए आज आप अपने बच्चों को पढ़ाने के लिए कुछ वक्त अवश्य निकाले आज आपके द्वारा पढ़ाया गया पार्ट आपके बच्चों को पूरी जिन्दगी याद रहे रहा यदि आपने सरकारी नौकरी के लिए कहीं एपलाई कर रखा था तो आज आपको इंटर्व्यू के लिए कॉल भी आ सकता है और जो भी व्यक्ति सरकारी नौकरी के लिए अपलाई करना चाते हैं उनके लिए भी आज का दिंशोग है कुछ दिनों के लिए आप ब्लू रंग के पिलो कवर्स का प्रयोग करें आज हनुमान जी के मंदिर जाकर सिंदूर चड़ाने से आपको शोग फल प्राफ्थ होगे आज आपको छोटे बच्चों के वीच फल वित्रण करना चाहिए इससे आपके धन के मंदारों में बरकत होगी आज का आपका राशी फल देखते हुए मैं आपको 4 स्टार्ट देता हूँ अब मैं आपको बताने जा रहा हूँ सिंग यानि की लियो राशी वाले जात्रकों का आज का दिन कैसा रहेगा आज आपके ग्यान में विद्धी होगी और छात्रों को आज उनकी बुद्धी मानी के लिए उनके अध्यापकों से प्रशंसा प्राफ्थ होगी आज छात्रों को अपने अध्यापकों की हर आग्या का पालन करना चाहिए इससे आपको उनका आशिरवात प्राप्त होगा और आप सफलता की सीडिया चर्टे चले जाएंगे आज आपके अध्यापक आपको ऐसी सला दे सकते हैं जिस पर अमल करने से आपका जीवन ही बदल जाएगा और आज आपको अपने अध्यापको की गाइडेंस लेने से खिर्चकना नहीं चाहिए नौकरी पिशा व्यक्तियों को आज खर्चा अधिक होने से मांचिक चिंताएं बढ़ सकती हैं इसलिए आज आपको जरूरत है कि आप शान शौकत की चीजों पर ज्यादा खर्चाना करें और केवल जरूरत की चीज़े खरीदें लोटरी, सट्टा बजार, शेयर, इत्यादी में आज आप अचानक धन भी कमा सकते हैं आज सफेद वस्तर धान करना आपके लिए अतन शुब होगा आज का आपका राशी फल देखते हुए, मैं आपको तीन स्टार देता हूँ आपका या आपके बच्चों का पड़ाई में मन नहीं लग रहा है एक्जान में अच्छिन नंबर नहीं आ पा रहे है या नौकरी मिलने में समस्या हो रही है या नौकरी तो मिल गई है पर प्रमोशन नहीं हो पा रहा है इंकम से जादर खर्चा हो जाता है प्रांस्फर हो रहे है शादी नहीं हो पा रही है या आपका अपना घर नहीं बन पा रहा है आपका जो व्यापार है उसमें व्रिद्धी नहीं आपा रहे है आपके पास धन्गी कमी बनी रहती है या आपका स्वास अच्छा नहीं रहता आप हर समय बेमार लेते हैं या आपके बच्चे बेमार लेते हैं या अन्य ऐसी किसी भी समस्या से आप पीड़े थे तो आप स्क्रीन पर आ रहे है नंबरों पर हमारी वेबसाइट पर जाकर या इमेल के माध्यम से या वाटसाप वीडियो कॉल के द्वारा गुरू रज़ी शिशी जी से या गुरू मारुक्मनी जी से या निम्रोलोजी के म आध्यम से अपने लिए या अपने बच्चों के लिए एक लखी नाम जानने के लिए अपने व्यापार के लिए एक भागेशाली नाम जानने के लिए जिससे कि आप दिन दुनी राजचोगनी प्रगति करें आप मुझसे संपर्ग कर सकते हैं जिसके लिए आपको एक इंस्टिटूट चलाने के लिए धर कर्म के काम जैसे की यग्यों मायग्यों के आयोजन के लिए प्रशादेव लगगर के वित्रण के लिए किया जाता है आपके द्वारा दी गई इसी पीस में से हम अगले दें प्रमक रूप से आपके नाम से आपके लिए पूजा हवश्य करते हैं चलिए आप जानते हैं कि कर्ण्या यानि कि बर्गो राशी वाले जातकों का आज का दिन कैसा भीतेगा राजमीती के शेतर से जोड़े व्यक्तियों को आज शुब समाचार प्राप्त हो सकते हैं और आने वाले चुनावों में किसी अच्छी जगह से लड़ने का टिकट उन्हें प्राप्त हो सकता हैं यदि आप आज नया वाहन खरीजना चाते हैं तो आज के लिए इसका दिन शुब हैं आज आपको अचानक धन प्राप्ति के योग भी बनते दिखाई दे रहे हैं पर अनावश्य खर्चे करके आप उतनी ही जल्दी उस धन को गवा भी सकते हैं इसलिए अपने खर्चों पर काबू रखें और जो भी धन आप कमाएं उसे सई जगह पर इन्वेस्ट करें आज किसी बड़े वेंचर क्यापिटलिस्ट से मुलाकात होने पर बविश्य में आपकी स्टार्ट अप को फंडिंग मिलने के राजते खुल सकते हैं आज आपको अपने माता पिता और जीवन साती के भरपूर प्याद प्राप्त होगा जिससे आप अपने आपको अत्यत भागविशाली महसूस करेंगे आज आपको अपना विशेश ख्याल रखने की जरुवत हैं और टाइम पर भोजन ग्रहन करें और हाईजीन पर भी विशेश तोर पर ध्यान दें अनिता आप बिमार पढ़ सकते हैं आज काले कुत्ते की सेवा करके उसे रोटी खिलाना आपके लिए अत्यान शुप होगा आज आपके छोटे भाई का स्वास्त खराब हो सकता है इसलिए आज आप उनका ख्याल रखें आज आप हनुमान जी के मंदर जाकर हनुमान चालेसा का पाट अवश्य करें आज अंदे बिखारियों को बोजन कराकर उनकी साहीटा करना आपको शुप फल पदान करेगा आज का आपका राशी फल देखते हुए मैं आपको तीन स्टाट देता हूँ अब मैं आपको बताने जा रहा हूँ तुला यानि की लेबरा राशी वाले जातकों का आज का दिन कैसा वीतने वाला है। यदि आप अभी नएा वहन या मकान लेने का विचार बना रहे हैं तो अभी के लिए से काल दें, अभी नया घर या वहन लेने के लिए आपका समय शुब नहीं हैं। आपको अपने माता पिता जी के स्वास्ते का विशेश ज्यान रखना है आज उनका स्वास्ते खराब होने की वज़े से आप परिशानियों का सामना कर सकते हैं परतु आज आपके समझ आपके भाई बेनों के साथ उत्तम रहेंगे और आज आपके समंदों में मद उर्ता आएगी आज पित्र पक्षी ओर से भी आपको कोई विशेशलाब प्राप्थ हो सकता है आज किसी की भी आलोचना करने से परेज करें अन्यता आपको अपमानित होना पड़ सकता है आज आपका उत्सा और जोस्पी कम रहेगा इसलिए आज आपको जरूरत है कि आप रातर काल उठकर पवित्र होकर व्यायाम करें इससे आपके शरीर में पॉजिटिव एनर्जी का संचार होगा आज का आपका राची फल देखते हुए मैं आपको दो स्टार्ट देता हूँ आज आपका स्वास्ते उत्तम रहेगा और आपका उत्सा और जोस्पी चरम पर रहेगा आज यदि आप किसी परेशानी में फसे हैं तो उसमें आपके रिष्टेदारों की साहिता से आज आप उस परेशानी से बहार निगल सकते हैं आज आप अपने बिजनस से संबंदे कुछ बोल्ड फैसले लेंगे आज आप अच्छे financial decisions लेंगे और व्यर्थ की खर्चों से परेश करेंगे यदि आप तीर्थ यात्रा की योजना बना रहे हैं तो ये अतिन्थ शुब विचार हैं और अपनी तीर्थ यात्रा का पूर्ण फल भी आज आपको मिलेगा आज आपका ग्रियस्त जीवन पूर्ण था खुशाल रहेगा और अपने पार्टर को खुश रखने के सबी प्रयासों से आप उनका दिल जीद लेंगे आज आपको अविश्य ही अपने लाइफ पार्टर के साथ कहीं घूमने जाना चाहिए और साथ में टाइंस्परेंट करना चाहिए आज सरकारी करमचारी अपनी ट्रांसफर की ख़बर सुनकर दुखी हो सकते हैं यदि आज यात्रा करना अतिल आवश्यक ना हो तो उसे टाल दें आज आपके एक्सिडेंट होने का खत्रा बना हुआ है आज गरीब व्यक्तियों को अपने घर पर आमंतित करके उनका सत्कार करें और उन्हें बोज़र करें आज आप चांदी का सित्का अपनी जेब में रखकर अपने कारेस्टल की और प्रस्थान करें इससे आज आज आपका दिन शुबर हैगा आज का आपका राशीपल देखते हुए मैं आपको 4 स्टाक देता हूँ अब मैं आपको बसाने जा रहा हूँ धनू यानि की साजी टेदेस राशी वाले जातकों का आज का दिन कैसा वीतेगा आज आपके पड़ोसी ही आपके मान सम्मान को जूटी बाते फैला कर नुकसान परचाने की कोशिश कर सकते हैं इसलिए आज आज आप उनसे साथान रहें आपके ससुलाल परक्षि किसी व्रक्ति की वज़ह से आज आपको धन्हानी भी हो सकती है यदि पिछले काई दिनों से आपके वर्क्प्लेस पर आपको दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा था तो आज आपकी सब ही दिक्कते हल हो जाएंगी और यदि आपके बॉस या से कर्मी के साथ आपका कोई विवार चल रहा था तो वह भी आज सुलत जाएगा व्यवसाइक लोगों को आज अपने व्यापार की प्रगती के लिए सही दिशा में इन्वेस्ट्मेंट करना चाहिए यदि आज व्यवसाइक लोग सोचल मीडिया के माध्यम से अपने व्यापार की रीच बढ़ाना चाते हैं और इसके लिए कोई investment करने का सोच रहे हैं तो इसके लिए आज का दिन अत्यंत शुब है और आपको अपनी investment से कई गुना returns प्राप्थ होंगे आज नहाने के पानी में दही डाल कर स्वान करने से आपको शुपफल प्राप्थ होंगे आज का आपका राशी फल देखते हुए मैं आपको तीन स्टार्ट देता हूँ अब मैं आपको बताने जा रहा हूँ मकर यानि की Capricorn राशी वाले जातकों का आज का दिन कैसा रहने वाला है आज क्रोध बढ़ने से आप भ्रमित हो सकते हैं और टैस्ट में आकर कोई ऐसा डिसीजन ले सकते हैं जिसका पश्तावा आपको पूरी जिंदगी होगा इसलिए आज आपको जरूरत है कि आप ठंडे दिमाग से काम ले और बेवज़े के विवादों में उलजने से बचें आज किसी से भी जगड़ा मोल लेने से मामला कोट का चैरी तक पहुँच सकता है जिससे आपका व्यर्थ में ही धन नश्ट हो जाएगा आज अंडा, मीर, मुर्गा, शराख, इत्यादी का सेवन करने से बचें या आपके लिए अत्याद हानी कारग हो सकता है व्यर्थ साइक लोगों को आज अपने व्यर्थ साइम में अत्यादीक सफलता प्राप्त होगी और आज कोई बड़ा ओर्डर प्राप्त होने से आपका मुनाफ़ा बढ़ेगा आज भूरी गाय की सेवा करने से आपको अत्याद शुपफल प्राप्त होगे आज आपके राशी फल को देखते हुए मैं आपको दो स्टार देता हूँ अब मैं आपको बताने जा रहा हूँ वैस सरल और चमतकारी उपाए जिसे करके हर राशी का जातक अपना घर या दुकान शीगर अतिशीगर बना लेगा आज आप किसी भी निर्दन व्यक्ति को अपने घर पर आमंत्रित करके उसे भोजन कराए और अपनी शम्ता के अनुसार उसको दान दे जब वैं निर्दन व्यक्ति आपके घर से प्रस्थान करें तो आप उनसे आशिरवात अवश्य में यदि आप आज इस उपाय को शद्धा पूर्वक करते हैं तो शीगर अतिशीगर आप अपना घर या ओफिस बनाने में सफल होंगे आई अर जानते हैं कि को यानि कि आईकुईरे साशी वाले जातकों का आज का दिन कैसा भी देगा अज छोटे बच्चे अपनी शरातों से माता पिता को परिशान करेंगे अपने बड़े भाई के घर से आपको शुप समचा अज प्राफ्त हो सकते हैं आज आपको भगवान ये जितने भी सुक बख्षे हैं उनका भरपूर आनल लेने के लिए समय मिलेगा जिसके लिए आपको भगवान को शुक्रिया अता करना चाहिए आज सरकारी नियम कायदों में बडलाज से आपको अपने व्यक्साय में भी लाभ होगा और यदि पिछले कई दुनों से सरकारी दब्तरों में आपकी फाइले खटकी हुई थी तो आज वो भी प्रास हो जाएगे आज आप अपने परिवार की सदस्यों के लिए एक लखी चाम साबित होंगे और आज आपके साथ से आपके रिष्टेदारों की प्रगती होना तैह है परतु घर में अशांत वातर और फोने की वज़े से आज छात्रों की एक आगता भंगोगी और वे पढ़ाई में फोकस नहीं करपाएंगे आज आपके विचारों में भी स्तरता नहीं होगी जिसे वर्क प्लेस पर भी आप अपने कारों में रुची नहीं ले पाएंगे आज आप 11 मूलिया रातरी के समय सिरहने रबकर प्रातर काल मंदिर में दान करें इससे आपको केतु देवता का आशिरवाद प्राक्त होगा यदि आप चांदी का हाथी घर में लाकर रखते हैं तो ये भी आपके लिए अटेंश रहोगा आज का आपका राशी फल देखते हुए मैं आपको दो स्टार्ट देता हूँ आईए अब जानते हैं मीन यानि की पाईसे जाशी वाले जातकों का आज का दिन कैसा रहने वाला है आज भाग्या आपका भरपूर साथ दे रहा है और आज आपके सभी अटके हुए काम बन जाएंगे आज आपको सरकार की ओर से भी कोई फाइदा हुता हुआ नजर आ रहा है चातरों के लिए आज का दिन सर्वत्तम है और आज उनको उनकी मेहनत का संपूर्ण फल प्राप्त होगा यदि आप किसी कोजिंग इंस्टिट्यूट में एड्मिशन लेना चाते हैं या अपनी पढ़ाई पर कोई भी इन्वेस्टमेंट करना चाते हैं तो आज आपके लिए बहुत ही शुप दिन है और आज आपको अपनी इन्वेस्पेंट पर रिटर्न अवश्य मिलेंगे आज आपके से भी कारे के शुप पर अपनी माता जी का अश्रवात आउश्य लें इससे आपको उस कारे में सफलता प्राप्त होगी दूद के व्यापारियों को आज धर्हानी का सामना करना पड़ सकता है आज आप शीशे के बरतन का प्रयोग करने से भी बचें आज का आपका राशीपल देखते हुए मैं आपको तीन स्टार देता हूँ क्या आप कर्जे के बोज से दबे जा रहे हैं क्या आपका लोन कम होने के बजाए बढ़ता जा रहा है क्या आप कर्जदारों से परिशान हो चुके हैं तो आज ही 133 देशों में प्रसिद शनी मंदिर बाले परम पूज्य गुरू रजनी शरिशी जी से अपनी सभी समस्याओं का समधान जानिए अधिक जानकारी के लिए संपर्प करें झाल